मीन राशि वालों का saptahik rashifal यानी कि 9 से लेकर 15 दिसंबर के बीच का राशिफल। तो नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है वृश्चिक mean special में। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं पूरे विस्तार से आपके इस सप्ताह के बारे में। तो वीडियो को आप पूरा देखें, स्किप कहीं भी ना करें। और अगर आप जन्म कुंडली के लिए, हस्तरेखा के लिए या आपके जीवन में कोई दिक्कतें हों, कोई समस्याएं हो, उसके समाधान के लिए अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आपके सामने मेरा नंबर लिखा हुआ है, इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप कर लें, कॉल बिल्कुल भी ना करें। अगर आप व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी और अगर कॉल करते हो तो बात नहीं हो पाएगी। तो आप सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप ही करें। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। मित्रों, सबसे पहले हम आपके व्यापार को देख लेते हैं। व्यापार के लिहाज से यह सप्ताह आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। अगर आप कार्य में लापरवाही न करते हैं तो आपको फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा होगा और अगर आप कार्य में लापरवाही करते हैं फिर फ़ायदा कम होगा, क्योंकि समय आपके साथ है। आप इस समय का जितना ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हो आप उतना उठाओ और अपने काम में आप लापरवाही ना करो, क्योंकि जिस तेज़ी से आप काम करोगे उसी तेज़ी से आपको फ़ायदा भी होगा। वैसे इस सप्ताह में आपके कामकाज में आपका उत्साह काफ़ी ज़्यादा बढ़ा रहेगा। आप कामकाज में लापरवाही बहुत कम करने वाले हैं, इस वजह से आपको फ़ायदा बहुत ज़्यादा होगा। अगर आप व्यापार में विस्तार करना चाहते हो तो आप वो करो, क्योंकि ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप अपने व्यापार में कुछ निवेश करते हो या व्यापार को आप किसी नई जगह भी ओपन करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो, क्योंकि टाइम आपके सपोर्ट में है। मैंने ये बात 3 बार बोला, टाइम आपके सपोर्ट में है, आपको लॉस नहीं होगा। वैसे सप्ताह का शुरुआत और मध्य आपके लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट है, लेकिन सप्ताह के अंत में आपको थोड़ी बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप धन का लेन देन करते हैं तो वो आप सप्ताह के मध्य से पहले कर लें। अगर आप सप्ताह के लास्ट में जाते हो तो आपको फिर धन की हानि झेलनी पड़ सकती है। आप सप्ताह के लास्ट में लेन देन न करें, वो बेहतर रहेगा। अगर आपके स्वास्थ्य की बात की जाए तो इस सप्ताह में अपने खान पान पर, रहन सहन पर आप ध्यान दें, क्योंकि जैसे ही स्वास्थ्य में आप लापरवाही करते हो आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। इसलिए सुबह के समय एक्सरसाइज करें और आप सिर्फ और सिर्फ ढका हुआ खाना खाएं। जो खाना बाहर रखा हुआ हो या जो खाना शुद्ध नहीं हो या जिस भोजन में तेल का उपयोग बहुत ज़्यादा किया गया हो, उन वस्तुओं से आप दूर रहें। फिर आपके स्वास्थ्य में इस सप्ताह कहीं कोई बाधा आपको नहीं झेलनी पड़ेगी। और अपने स्वास्थ्य का सप्ताह के लास्ट में आप कुछ ज़्यादा ही ध्यान दें, वहाँ आप लापरवाही ना करें। मित्रों, हम आगे और बात करते हैं, उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें और साथ में ही चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दें, घंटे को ऑल पर ऑन कर दें और वीडियो को आप हर जगह फैला दें, शेयर कर दें ताकि सब कोई वीडियो को देख सके।
अब है आपका पारिवारिक जीवन। मित्रों, 14 और 15 तारीख को आपके परिवार में तनाव का माहौल कुछ ज़्यादा रहेगा। उससे पहले आपका पारिवारिक लाइफ सामान्य तौर पे ठीक रहेगा, ज़्यादा बाधा नहीं आएगी। लेकिन सप्ताह के लास्ट में यानी कि 14 और 15 को घर परिवार में तनाव का माहौल बना रहेगा, इस बात का आप ध्यान रखें। और अगर घर में कुछ माहौल ख़राब हो रहा हो तो आप फटाफट उसे सुलझा दें, घर के माहौल को आप ख़राब ना होने दें। इस सप्ताह में आप किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। उस यात्रा में आप थक बहुत जाएंगे, लेकिन आपको फ़ायदा होगा। उस यात्रा में आप जिस वजह से जा रहे हो आपकी इच्छा की पूर्ति होगी और फिर आप संतुष्ट रहेंगे। अब है आपका वैवाहिक जीवन। तो इस सप्ताह में आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको पूरा मिलने वाला है। वैसे कभी-कभी नोक-झोंक होते रहेगा, लेकिन जीवन साथी आपका सपोर्ट पूरा का पूरा करने वाले हैं। अगर ओवरऑल देखें तो वैवाहिक जीवन के लिहाज से सप्ताह आपके लिए बेहतर रहेगा, बाधाएं बहुत कम है अच्छाइयाँ के ऊपर। तो मित्रों, यही था मीन राशि वालों का इस सप्ताह का राशिफल। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वाकई में ऐसा कुछ हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें और साथ में चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दें, घंटे को ऑल पर ऑन कर दें और वीडियो को आप हर जगह फैला दें, शेयर कर दें ताकि सबको इस वीडियो को एंजॉय कर सके, वीडियो का फ़ायदा उठा सके। तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय बजरंगबली, भारत माता की जय हो, विश्व का कल्याण हो, गौ माता की जय हो, हर हर महादेव।